Always welcome साथियो, Digital Class, हमेशा आपके साथ Strength of Materials, Download Complete Notes with Full Video Solutions साथियो, ये Strength of Materials की सीरीच चल रही है, सभी Notes आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो अब तक आपको पढ़ाए गए हैं यदि आपका कोई Completion से Related Doubt है, तो आप हम से Contact कर सकते हैं Contact Link, आपको Video Description मिल जाएगी साथियो, वहाँ से आप Contact कर सकते हैं, यदि आपका कोई Content से Related सुझाव है, तो आप हमें Suggestion दे सकते हैं, साथियो, हम कौशिस करेंगे अपने आपका Update करने की इससे पिछली वीडियो में साथियो, हमने जाना था, डिटेल में, कि यदि आपको Frame ऐसा मिले, जो की Curved Member हो, तो इसमें आप किस प्रकार Strain Energy Method लगा कर, इसके किसी Point पर, या फिर इसके End पर, Deflection ये इसका Displacement ग्याद कर सकते हैं, साथियो, इस प्रकारा में ये Final Displacement प्राप हुआ था, हाँ तो मेरे महन में योद्दाओ, सोर मचाईए, आप इस तकनिक के अंतिम पड़ा परा पहुँचे हैं, आप सब बहुती बहतरीन कर पाए हैं, अब तक यदि यहां तक आप पहुँचे हैं, तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, इस रन्नीती का अंतिम पड़ा है साथियो, तो आप सोर मचा सकते हैं, यह ट्राइंगोलर सेफ्ट केंटिलेबर बीम, पेज है 169 DC, डिजिटल क्लास, साथियो यदि आपको इस परकार की बीम मिले, जैसे आप देख रहे हैं, यह साइड व्यू है इसका, इस परकार एक एंड फिक्स है इसका, और दूसरा यह साइड व्यू है, यह साइड व्यू है साथियो, इसका, इसकी थिकने स्टी है व्यू की, लैंथ एल है, इस परकार आप देख सकते हैं, पी इस पर लोडिंग लगे हुई है, अब इसका आप साइड व्यू देखेंगे साथियो, यह साइड व्यू तो यह इसका भी हो गया है इस प्रकार अब साथियों आप इस पर मुमेंट निकालना चाहते हैं तो एक section कट करते है एक डिस्टैंस पर एक डिस्टैंस है section कट कर लिया साथियों अब ये question mark लगा हुआ है इसकी height या width कितनी होगी साथियों ये end भी है इसका total length L है जैसे आपको यहां दिखाई दे रहा है इस परकार साथ हो अब similar triangle हमको यह question mark यह width ग्याद करनी है तो हम similar triangle लगाएंगे साथ हो जो अपना यह और इसकी length base divided by height इस परकार साथ हो इसके base base से और height से ratio लगा कर हम same इसमें भी इस्तमाल करेंगे question mark divided by x इस परकार साथ ह हमें यह question mark यह width find out हो जाएगी इस परकार हमें finally यह width मिल गये साथ हो इसकी इस परकार आप देख सकते हैं यह question mark हमने प्राप्त कर लिया है यहां कितना है अब न यह इसके into में चली जाएगी b into x divided by l इस परकार यह width है साथ हो इस cross section की यदि आप इसको यहां से cut करें और साम हम प्रकार अप साथयों इसका moment of inertia लेंगे about X-axis इस परकार यदि आप X-axis के about मोमेंट of inertia लेंगे जैसा कि हम जानते हैं b, d, q divided by temporal होता है rectangle मोमेंट of inertia जो भुजा कटती है जो side कटती है साथ ह, उसका q होता है इस परकार T q हो गया है बाकि यह same भुजा है divided by 12 इस परकार moment of inertia इसका आपने प्राप्त कर लिया है यदि अब आप इस पर moment निकालना चाहते है साथियो moment at x x x इसे जिस पर हम cut कर रहे हैं साथियो section लिया है उसको x ले रखा है moment at point x is equal to px क्योंकि साथियो यहाँ पर p load लग रहा है इस परकार आप देखेंगे p load लग रहा है इसकी perpendicular distance x है तो हमें इस point पर moment px प्राप्त हो जाता है इस परकार आप देखेंगे px moment प्राप्त हो गया है अब साथियो इस moment का हम with respect to p हम differentiation कर देंगे partial differentiation कर देंगे साथियो इसका तो यह p हट जाएगा यहां से और हमें प्राप्त हो जाएगा x इस परकार साथियो हमने यह value प्राप्त कर लिए अब साथियो इस equation को हम moment जो ले लिया है और आप आपने इसका partial differentiation ले लिया इसका strain energy में put कर देंगे जो कि अपना यह updated formula है साथियो आप चाहें तो पहले strain energy निकाल सकते हैं फिर उस strain energy का आप differentiation करेंगे partial differentiation with respect of p तो आपको साथियो इसी परकार deflection प्राप्त हो जाता है y a प्राप्त हो जाएगा लेकिन यदि आप इस method से direct करना चाहते हैं दोनु पहले निकाल कर solve करें तो आप यह moment डालेंगे फिर यह इसका partial differentiation into dx divided by यह साथियो यह अपना i है साथियो e into i होता है moment of inertia तो इस section का हमने moment of inertia यह पर डाल लिया है तो यह e into moment of inertia अब इसको साथियो solve करते हैं आगे तो मिलता है हमको यह 12 उपर चला जाएगा 12p divided by e b t q into dx इस परकार साथियो अब इनका integration हम करते हैं तो हमें y a is equal to 6p l divided by e b t q पर आपत हो जाता है साथियो यहाँ पर यहाँ l q मिलेगा आपको integration करने पर यह square हो जाएगा बटे में 2 आएगा और एक l पहले से यह l length आप डालेंगे limit यूज करेंगे साथियो तो यहाँ पर यह print नहीं है इस परकार आप देख सकते हैं l q आएगा y a is equal to 6p l q divided by e b t q इस परकार आपको finally इस point पर deflection प्राप्त हो जाएगा यहाँ आप देख रहे हैं साथियो जो अपना यह load लग रहा है इस load से इसमें इसका elastic curve कुछ इस परकार आएगा जो यह deflection है साथियो यह distance है यह y a है deflection of point a इस परकार आप इसे देख सकते हैं जो कि हमने प्राप्त कर लिया साथियो y a is equal to 6p l q divided by e b t q हम तुम किसी मंजिल पर जा रहे हैं और आप रस्ता भूल जाएं सोचो कभी ऐसा हो तो क्या हो क्या हो digital class से contact हो यदि आपका कोई भी इस related confusion है तो आप हमसे comment करकर पूँछ सकते हैं साथियो आप चाहें तो contact कर सकते हैं इस vision जंग के मैदान में आपका पैर जमा कर हमारे साथ डटे रहना साथियो इसके लिए हम आपके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद देते हैं आपका सामर्थ साथियो काभी ले तारीफ है वीडियो को अंतक देखने के लिए चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद झाल झाल